इस वीडियो में हम जानेंगे कि किन कारणों की वजह से हमें टाइफाइड होता है, इसमें क्या लक्षण होते हैं और इसमें हमें क्या इलाज दिया जाता है एंड सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़, इसमें क्या डाइट आपको फॉलो करनी चाहिए। हेलो फ्रेंड्स, Sonam clinic में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं डॉक्टर आयशा।
तो पहले जानते हैं कि typhoid fever क्या होता है। typhoid fever एक बैक्टीरियल इन्फेक्शन होता है जो कि जनरली हमें कंटामिनेटेड यानी अशुद्ध खाना खाने या गंदा पानी पीने से होता है। इसका जो मुख्य बैक्टीरिया होता है जो टाइफाइड कॉज करता है उसको हम सैल्मोनेला टाइफी कहते हैं। ये जनरली एक कंटामिनेटेड जो व्यक्ति होता है उसका जो फीकल मैटर होता है यानी मल त्याग करते समय ये स्प्रेड हो जाता है। बहुत सारे इंसेक्ट्स और मक्खियाँ इसको स्प्रेड कर देती हैं। तो चलिए अब जानते हैं कि हमें टाइफाइड में क्या लक्षण यानी सिम्टम्स देखने को मिलते हैं। इसमें आपको बहुत तेज़ बुखार के साथ साथ ठंडी दे के आपको बुखार आएगा, आपके पेट में दर्द रह सकता है, क्योंकि ये एक बैक्टीरियल इन्फेक्शन है जो सबसे ज़्यादा इंटेस्टाइन यानी हमारी आंतों पे इन्फेक्ट करता है। ज़्यादा दिनों तक रहने से ये पेट में घाव यानी अल्सर्स भी कॉज कर देता है। कई बार आपकी लीवर और स्प्लीन का साइज़ भी बढ़ जाता है, इसलिए आपका डाइजेस्टिव सिस्टम इससे बहुत इफेक्ट होता है। आपके पूरे बॉडी पे लाल चकत्ते आ सकते हैं या नहीं भी आ सकते हैं। आपको खांसी हो सकती है, शरीर में दर्द के साथ लगातार सर दर्द बना रह सकता है। कई कई केसेस में आपको उल्टी मतली की शिकायत होने के साथ साथ किसी किसी केसेस में कॉन्स्टिपेशन और किसी किसी केसेस में डायरिया भी आपको देखने को मिलता है। तो चलिए अब हम जानते हैं कि टाइफाइड में डॉक्टर्स आपको क्या treatment देते हैं। सबसे पहले हम एंटीबायोटिक से शुरू करेंगे। जीफी 200 mg, जिसमें सिफेक्सिन 200 mg होता है, ये एक बहुत फेवरेट ब्रांड होता है डॉक्टर्स का, लेकिन बहुत सारे पेशेंट की बॉडी में सिफेक्सिन का रेजिस्टेंट डेवलप हो चुका है, उस वजह से डॉक्टर्स जीफी ओ का यूज़ करते हैं, जिसमें सिफेक्सिन के साथ साथ ओफ्लॉक्सासिन होता है। अगर पेशेंट को परसिस्टेंट कफ है तो डॉक्टर्स एजिथ्रोमाइसिन 250 mg या गुडसेफ 200 mg में कुछ एक चूज़ कर सकते हैं या पेशेंट को दे सकते हैं। Choice of drug and antibiotic totally depends on doctor and patient condition. तो डॉक्टर अपनी सूटेबिलिटी और पेशेंट की कंडीशन के अकॉर्डिंग Antibiotics को स्विच कर सकते हैं या चूज़ कर सकते हैं। तो चलिए अब हम बात करेंगे सिम्टोमेटिक treatment की, कि यानी आपको जब टाइफाइड होता है तो क्या क्या सिम्टम के हिसाब से डॉक्टर्स आपको treatment देते हैं। बुखार आने पर आपको डोलो 650 की टेबलेट दिन में 2 बार, 3 बार या ज़रूरत पड़ने पर 4 बार भी दी जा सकती है। इसमें पैरासीटामोल 650 मिलीग्राम होता है, तो ये आपके बुखार के साथ साथ बॉडी में हो रहे आपके पेन को भी कम करती है। टाइफाइड की सफरिंग की वजह से आपके पेट में बहुत सारी गैस बनती है क्योंकि आपका डाइजेशन ठीक नहीं होता एंड साथ में आप Antibiotics का भी सेवन करते हैं, तो उस गैस को रिलीव करने के लिए एसिलॉक 150 mg आपको दिन में 2 बार दी जाती है। Typhoid fever में आपको उल्टी मतली होना बहुत एक आम समस्या होती है, तो जब भी मरीज़ को उल्टी होने की समस्या हो या उसका जी मचलाता है तो ऑन्डेनसेट्रॉन की टेबलेट 4 mg की एक टेबलेट मरीज़ को दिन में 3 बार दी जाती है, जिससे कि उसको उल्टी ना आए और साथ में उसका जी भी ना मचलाए।
बुखार की वजह से आपकी बॉडी ऑलरेडी बहुत वीक हो जाती है, साथ में बीमारी के रहते आपको भूख भी कम लगने लगती है, जिससे कि आपके शरीर में कमज़ोरी आ जाती है और खाना ना मिल पाने की वजह से आपकी बॉडी में आपको न्यूट्रिशनल डिफिशियंसी हो जाती है, जिस कमी को पूरा करने के लिए एक मल्टीविटामिन की टेबलेट आपको खाने के बाद दिया जाना मस्ट है, जो कि आपकी बॉडी में प्रॉपर न्यूट्रिशनल डिफिशियंसी को पूरा कर पाए। कैप्सूल A to Z, जिसमें जो मल्टीविटामिन कैप्सूल है साथ में इसमें लाइकोपीन है। मैं यहाँ पर आपको लाइकोपीन की सलाह इसलिए दे रही हूँ क्योंकि जो लाइकोपीन होता है वो बोन्स की सेलुलर आर्किटेक्चर को स्ट्रॉन्ग करता है, जो कि आपकी डिसीज़ में, बोन पेन वगैरह में भी आपको हेल्प करेगा। तो चलिए अब चलते हैं अपनी वीडियो के सबसे इम्पॉर्टेंट और इंटरेस्टिंग टॉपिक की तरफ, जो कि है कि हमें टाइफाइड में क्या खाना चाहिए और क्या अवॉइड करना चाहिए। जैसा कि अब मैं अपने हर वीडियो में बताती हूँ कि डाइट आपकी लाइफ का बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट होती है। आप अगर अच्छी डाइट फॉलो करते हैं तो आप हेल्दी रहने के साथ साथ फिट भी रह सकते हैं और किसी चीज़ से जल्दी रिकवर भी कर सकते हैं। तो चलिए अब जानते हैं कि आपको टाइफाइड में अच्छी रिकवरी के लिए क्या खाना चाहिए ना क्या ऐसा है जो आपको बिल्कुल नहीं खाना चाहिए।
तो चलिए सबसे पहले हम जानते हैं कि ऐसी क्या डाइट है जो आपको फॉलो करनी चाहिए, जो आपकी फास्ट रिकवरी में हेल्प करेगी। एंड ये सारी डाइट आपको इतने खुश होकर खानी है। देख रहे हैं आप ये लड़की कितने खुश होकर सैलड खा रही है, इतना खुश होकर खाएंगे तो जल्दी रिकवर कर पाएंगे। सबसे पहले आपको दही का सेवन करना है। दही आपकी बॉडी में, आपके गट में फ्लोरा को मेंटेन रखेगी, साथ में लैक्टोबैसिलस बैक्टीरिया को इंक्रीज़ करेगी, जिससे कि आपका डाइजेशन अच्छा रहेगा। आपको वाटरमेलन यानी तरबूज और अंगूर का सेवन ज़्यादा करना है, क्योंकि इसमें जो पानी की मात्रा होती है वो अधिक होती है, जिससे कि आपकी बॉडी जो है वो हाइड्रेटेड रहेगी, पानी की कमी नहीं होगी। एंड जो लोग कभी दलिया पसंद नहीं करते हैं वो लोग प्लीज़ दलिया खाएं, क्योंकि अगर वो दलिया नहीं खाएंगे तो टाइफाइड उनको खा जाएगा। क्योंकि दलिया होता है वो बहुत लाइट वेट होता है, जल्दी डाइजेस्ट होता है। ऑलरेडी आपका जो डाइजेस्टिव सिस्टम होता है वो ठीक नहीं होता, इसलिए आप लाइट फूड का सेवन करें। आप बॉइल्ड पोटैटोज़ मतलब उबले हुए आलू खाएंगे, उसमें बहुत सारा कार्ब होता है एंड कार्ब आपको बहुत अच्छी एनर्जी देगा, जिससे कि आप फुल भी रहेंगे, साथ में एनर्जेटिक भी फील करेंगे। आपको कोकोनट पानी यानी नारियल का पानी पीना है। जी हाँ, आपने बिल्कुल सही सुना, नारियल का पानी, क्योंकि जो नारियल का पानी होता है उसमें बहुत सारे एंटीऑक्सीडेंट होते हैं एंड साथ में वो आपकी बॉडी को डिटॉक्सीफाई करता है, मतलब जितने भी केमिकल्स होते हैं या डेड सेल्स होते हैं वो फ्री रेडिकल्स को आपकी बॉडी से रिमूव करता है, इसलिए कोकोनट वाटर का सेवन ज़रूर करें। आपको अपनी डाइट में तरल पदार्थों की मात्रा को बढ़ाना है, बहुत सारे फ्लूइड्स लें, प्लेंटी ऑफ फ्लूइड। फ्लूइड का मतलब यहाँ पे मदिरा का सेवन बिल्कुल भी नहीं है, आपको हेल्दी ड्रिंक्स लेनी है जिससे कि आपकी बॉडी हाइड्रेटेड रहेगी, साथ में रिप्लेनिश आप फील करेंगे, आपकी जो डाइजेस्टिव सिस्टम है यानी पाचन तंत्र पे ज़्यादा लोड भी नहीं पड़ेगा एंड आपकी बॉडी डिटॉक्सीफाई भी हो जाएगी साथ में।
यहाँ पे बॉटल वाटर का मतलब मेरा बिल्कुल भी बाहर का पानी पीने का नहीं है, घर का पानी, साफ़ स्वच्छ पानी आप पिएँ और पानी को उबाल के ठंडा करके पिएँ। वाइट राइस का सेवन करें। वाइट राइस का मतलब है आप किसी भी प्रकार के चावल का सेवन कर सकते हैं, क्योंकि चावल में कार्बोहाइड्रेट की मात्रा बहुत अधिक होती है और ये काफ़ी हल्के जल्दी डाइजेस्ट हो जाता है क्योंकि काफ़ी हल्का होता है ये।
दीदी वीडियो बनाते बनाते थक गई हैं तो उनकी जगह नन्ही आई है, आपको बताएगी और ये फटाफट आपको निपटा के यहाँ से जल्दी भगाएगी। तो ऐसा क्या है जो आपको बिल्कुल नहीं खाना है? वैसे ये सब मैं बहुत खाती हूँ, लेकिन आपको नहीं खाना है क्योंकि आप बीमार हैं। आपको कच्ची सब्जियों का सेवन नहीं करना है, उसमें बैक्टीरिया हो सकते हैं। आपको खड़े अनाजों का सेवन नहीं करना है क्योंकि ये बहुत देर में डाइजेस्ट होगा। आपको तले मिर्च मसालेदार खाने नहीं खाने हैं। बाहर का कोई भी पैक्ड आइटम नहीं खाना है। आपको किसी भी प्रकार का नट वाली सब्जी या ड्राई फ्रूट का सेवन नहीं करना है। चलिए, अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया हो तो मेरे वीडियो को लाइक करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। See you in the next video. Till then, स्वस्थ रहें, सुरक्षित रहें। Bye bye.